Hello my dear students, welcome back to our channel in Enigma study. तो आज आपको मैं बताने वाला हूँ Fraction यानी Fraction चैप्टर का एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके हर क्लास के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आइए इसको हम लोग देखते हैं एक एक करके। फर्स्ट है Addition Of Fraction. Addition यानी बट्टा पर का जोड़, नॉर्मल भाषा में बोलते हैं, पूरे इंडिया में बोला जाता है इसको। तो आइए सबसे पहले हम लोग इसको कहते हैं चार बट्टा पाँच है ना, इसको हम लोग कहते हैं भिन्न Fraction, इसी को कहते हैं Fraction. ऊपर वाले को अंश कहते हैं, नीचे वाले को हर, यानी कि ऊपर वाले को इंग्लिश में डिनोमिनेटर और नीचे वाले को न्यूमरेटर, ऊपर वाले को नीचे वाले को डिनोमिनेटर कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिनोमिनेटर का एलसीएम लेते हैं, पाँच और पंद्रह, इसका एलसीएम लेते हैं। तो कितना से कट रहा है, पाँच से, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह। अब दूसरा कोई नहीं कट रहा है तो इसको डायरेक्ट गुना कर दो, पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, इसका एलसीएम हो जा रहा है। तो हम लोग यहाँ पे पंद्रह एलसीएम ले लेंगे। तो एलसीएम लेने के बाद इससे इसको भाग देते हैं एलसीएम को, यानी डिनोमिनेटर जिसका एलसीएम लिए थे उसी से भाग देंगे। पाँच तिहाई पंद्रह तीन मरतबा में, तो चार तिहाई बारह प्लस ये पंद्रह सही है, पंद्रह कितना एक मरतबा में, तो छः एकम छः। अब ये सारे को जोड़ दो, बारह छः अट्ठारह, अट्ठारह बटा पंद्रह, यह हमारा Addition Of Fraction का फाइनल आंसर है। कोई मतलब बड़ी बात नहीं है, थ्री फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ सभी क्लासों में इसका इस्तेमाल होता है। तो आप किसी भी क्लास में हैं तो इसको सीख लें ताकि आगे किसी भी क्लास में हो तो वो दिक्कत आपको ना हो। तो आइए इसी तरह से दूसरा एक टॉपिक है इसी Fraction चैप्टर का, Subtraction Of Fraction, यानी कि बट्टा का जोड़ बट्टा का घटाव, इसको बट्टा का घटाव कहते हैं। तो आइए पाँच और पंद्रह का फिर से इसमें एलसीएम लेते हैं। तो पाँच और पंद्रह का एलसीएम हम लोग ऑलरेडी पहले ले लिए हुए हैं, तो इसका एलसीएम पंद्रह आ रहा है। एज it is वैसे ही होगा जैसे Addition Of Fraction है, जैसे पाँच से पंद्रह तीन मरतबा में, तो चार तिया बारह माइनस ये पंद्रह से एक कम पंद्रह एक मरतबा में, तो एक से ये छः एक कम छः। अब उसमें जोड़ किए थे और इसमें घटाव है, सेम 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 है, लेकिन फर्क ये है कि इसमें जोड़ का साइन रहता है और इसमें घटाव का साइन रहता है, तो इसमें कोई फर्क है नहीं, समझ गए ना। तो आइए हम लोग इसको आगे करते हैं, देखते हैं। बारह में से छः जाएगा तो कितना बचेगा, छः और पंद्रह, ये इसका फाइनल आंसर है। तो हम लोग Addition Of Fraction को सीखने के बाद Multiplication Of Fraction को हम लोग सीखने जा रहे हैं। Multiplication Of Fraction होता क्या है, आइए इसको देख लेते हैं। Addition Of Fraction और Subtraction Of Fraction यानी बटा का जोड़ और घटा के बाद सबसे आसान यही है। मुझे तो सबसे आसान लगता है, पता नहीं आप लोग को क्या, लेकिन सबसे आसान लगता है मुझे। तो देखिए इसमें करते क्या है, डायरेक्ट क्रॉस कटा देंगे, ऊपर नीचे भी कट जाए तो बेहतर है, नहीं तो क्रॉस तिरछा तिरछी भी कट जाए तो सही है, नहीं कटेगा तो डायरेक्ट गुना कर दो आंसर बस। जैसे तीन से कट जा रहा है, तीन सात इक्कीस, ये सात से ये सात कट जा रहा है एक मरतबा में, ऊपर क्या बचा एक, नीचे क्या बचा चार, तो ऊपर एक और नीचे चार, आंसर।
वेरी सिंपल। तो आइए Multiplication Of Fraction के बाद हम लोग Division Of Fraction यानी बटा का भाग, इसको कहते हैं हम लोग। तो आइए उसको सीख लेते हैं। आप लोग के सामने बटा का भाग है एक, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन अगर एक बार आप देख लेंगे तो मुझे लगता है कि समझ में आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे अठारह बट्टा सोलह है, करते यही है, भाग को गुना में बदल देते हैं, भाग गुना में बदलता है। लेकिन चीज़ एक ख्याल रखना पड़ता है कि जब भाग गुना में बदलता है ना तो चार बटा अस्सी है ना, चार बटा अस्सी, इसको हम लोग उल्टा कर देते हैं। जब साइन यहाँ पे चिन्ह को उल्टा कर रहे हैं तो इसको भी हम लोग उल्टा कर देते हैं चार। अब देखते हैं कटा कर कट जा रहा है तो बढ़िया है, दो से कट जा रहा है, दो दूनी चार, दो नवा अठारह, फिर दो से दो आठ सोलह, चालीस दूना अस्सी, चालीस मरतबा में कट जा रहा है। फिर ये दो से ये कितना मरतबा में, बीस मरतबा में कट जाएगा। फिर ये दो से चार मरतबा और दस मरतबा में, फिर ये दो से दो दूना चार, दो पाँच दस, ऊपर क्या बचा नौ और पाँच, यानी कि ऊपर क्या बचा नौ और पाँच, ऊपर बचा ये देखिए नौ और पाँच और नीचे सिर्फ दो, तो नौ गुने पाँच और बट्टा में दो, नौ पचे पैंतालीस बट्टा दो, ये है फाइनल आंसर। ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, आप लोगों को कटाने वगैरह में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती होगी, पर कोई बात नहीं, ये प्रैक्टिस करेंगे तो आ ही जाएगा। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इसलिए इस तरह का इंटरेस्टिंग छोटे-छोटे टॉपिक्स को और भी, भी क्लासेस जैसे seven eight nine tenth N C E R T का वीडियो चैनल पर डाला जाएगा, तो आप लोग इस चैनल पर बने रहें और इंटरेस्टिंग वीडियोस का मज़ा लेते रहें। सब्सक्राइब।